अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Creative Fashion Ideas में हम आपको welcome करते हैं। आज हम आपको बेबी गर्ल की बहुत अच्छी सी फ़्रॉक बनाना सिखाएंगे। वीवर्स ये देखें, जैसे आपको ये प्रिंटेड फैब्रिक नज़र आ रहा है और साथ डॉट वाला फैब्रिक है, इसके ऊपर फ्लावर्स बने हुए हैं। ये हमने अलग फैब्रिक लिया है और ये साथ डॉट वाला फैब्रिक हमने इसके साथ मैच किया है। ये हम इसका बच्ची का ट्राउज़र बनाएंगे। हमने इसको काट कर रख लिया है थोड़ा बहुत और आपको बाकी का दिखाएंगे। ये देखें, इस तरह से हम बच्ची का ट्राउज़र बनाएंगे। इसमें हम ये नीचे जो पट्टी हम आपको दिखा रहे हैं इसकी फ्रिल्स बनाएंगे। इस तरह से मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखें, ऐसे करके इसमें हम लगा के सेम सिलाई लगा के फिर हम इस तरह इसको धागा खींच के चुंट डाल लेंगे। इस तरह की चुंट डाल लेंगे, ठीक है। एक ये बन जाएगी और एक हम इसकी चुंट डालेंगे और सारे ओवर सा ऑल जो है वो इसकी हम इस तरह की चुंट डालकर इसकी सिलाई कर लेंगे, इसकी फ्रिल बना लेंगे। ये हमारा ट्राउज़र होगा बच्ची का। एक दफ़ा मैं आपको वैसे बता रही हूँ। इसके बाद हम ये आपको फ्रॉक के अपर साइड नज़र आ रहा है ब्लाउज वाला, इसको हम सिलाई कर लेंगे, इसका नेक बना लेंगे, नेक लाइन नेकलेस इसका बहुत खूबसूरत बना लेंगे। इसके बाद हम ये आपको दिखा रहे हैं, ये फ्रिल्स हैं, ये वाली ये फ्रिल्स हम नीचे लगाएंगे। इस तरह से चुंट डालकर ये फ्रिल्स डाल लेंगे और ये जो है ये इसके स्लीव्स हैं, इसको हम फ्रिल्स लगा लेंगे, ठीक है। ये हमारी फ्रॉक बन जाएगी। इसके बाद ये वाला जो आपको नज़र आ रहा है, इसकी हम फ्रिल्स बनाकर इसके नेक पर खूबसूरत सी डिज़ाइनिंग कर लेंगे। चूंट डालकर इस तरह से धागे के साथ बारीक सी चूंट डालकर खींच लेंगे, फिर उसको नेक पे लगा लेंगे डबल शेड में। जिस तरह हम ये देखिए, ये टू कलर है, एक रेड है और एक सब्ज़ कलर का है, ग्रीन कलर का। ये दो कलर का आप बनाएंगे। और जिस तरह से हमने ये शलवार जो है, इसका ट्राउज़र जो है, इस पर हम ये टू कलर का लगाएंगे। ये देखें, एक ये और एक ये, ये टू कलर का हम इस तरह से फ्रिल्स लगाकर इसके ऊपर लगाएंगे। ठीक है, ये हमारा ट्राउज़र तैयार हो जाएगा और ये हमारी फ्रॉक बच्ची की तैयार कर लेंगे हम। व्यूअर्स, अब हम आपको ट्राउज़र की cutting करके दिखाते हैं। व्यूअर्स, इसको सिलाई करने के बाद, यहाँ से सिलाई करने के बाद हम लोग ये जो है इसके नीचे लगाएंगे ऐसे। एक फ्रिल आपको ये दिखा रही हूँ और एक फ्रिल ये है। इसकी हम लोग इस तरह से चुन्स डालकर मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से चुन्स डालकर हम लोग यहाँ लगाएंगे और एक चुन्स हम डालकर यहाँ पे ऐसे लगा लेंगे। ठीक है, ये टू फ्रिल लगाकर ट्राउज़र की हम लोग सिलाई कर लेते हैं।
अब हम इसकी हमने cutting की है ऊपर, और ये जो है ये हम इसके बाजू बनाएंगे। ठीक है, ये स्लीव्स हैं, इसको हमने इस तरह टू पीसेस में कर लिया है, वन एंड टू। यहाँ पे हमने स्लीव लगाने हैं, तो हम इसको इस तरह से इसमें सिलाई लगा के इसका धागा खींच कर चोट डाल लेंगे। इस तरीके से हम चोट डालकर यहाँ पे लगाएंगे, फ्रिल बन जाएगी। ठीक है, और ये जो है कपड़ा हमारे पास, जिसको हमने नीचे फ्रिल बनाने के लिए नीचे फ्रिल बनाने के लिए वाला कपड़ा हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका अभी तरीका यही है।
आपने इस पर भी चूंट डाल लेनी है। ऐसे ही यहाँ पे धागा के साथ सिलाई करके मशीन पे सिलाई करेंगे, उसका धागा खींचेंगे चूंट डालकर, और यहाँ पे हम लोग इसके साथ अटैच कर देंगे। ये हमारी फ्रिल बन जाएगी, ये हमारे बाजू बन जाएंगे ऐसे चूंट वाले, ठीक है। ये इस तरह से ऐसे हमारी शेप बन जाएगी। जब हम आपको बना के दिखाते हैं फिर आपको पता चलेगा कि जिस तरह से हमने सिलाई की है, cutting की है। उसके बाद हम लोग ये हमारे पास ये इस तरह की, जिस तरह हमने ट्राउजर के नीचे चूंट डालकर इस तरह की छोटी छोटी पट्टियाँ काटी थी, उसी तरह हमने ये एक ये पट्टी है और एक ये वाली पट्टी है, ये दो पट्टियाँ हमने चूंट डालकर इस तरह से इसके नेक पर डिजाइन कर लेंगे, फ्रिल बना के नेक पर लगा देंगे, ठीक है। अब हम इसकी सिलाई करते हैं। आपको cutting का तरीका आ गया है, हमने आपको थोड़ा बहुत आइडिया दे दिया है कि आप इस तरीके से अपने बेबी की फ्रॉक की cutting कर सकते हैं। ये simple frock है, चूंट वाली फ्रॉक हम बना रहे हैं, मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। ट्राउजर की हमने cutting की है, ये ट्राउजर की पहले cutting की, इसका हमने तरीका आपको बता दिया कि इस तरह से आपने फ्रिल बनाकर इसके पांचे पर लगानी है simple तरीके से। इसको आपने सेंटर से सिलाई करनी है और इसी तरह से आपने शर्ट की cutting कर ली है और अब आपने इसकी stitching करनी है, ठीक है। आपको मैं सिलाई करके दिखाती हूँ।
ये देखें व्यूअर, ये मैंने सिलाई करके दिखाई आपको। इस तरह से आपने सिलाई कर लेनी है। ये सेंटर से हमने सिलाई की है, ठीक है, इस तरीके से। अब हम इसके पांचे पर फ्रिल लगाएंगे। व्यूअर्स ये देखें मैंने फ्रिल लगाई है, आपको लगा के दिखाती हूँ। ये देखें इस तरह से ये फर्स्ट फ्रिल है, ये सेकंड फ्रिल है। इस तरह से आपने लगा लेनी है दोनों पांचों पर। ये मैंने आपको लगा के दिखा दी है। अब मैं इसके सेंटर में सिलाई लगाऊंगी, ठीक है। फिर ये हमारा ट्राउज़र तैयार हो जाएगा। वीवर, ये मैंने सिलाई कर लिया अपना ट्राउज़र, ये फ्रिल लगाकर और इसमें सेंटर पर सिलाई लगाई है। वीवर, इसमें आप कट लगा सकते हैं अंदर वाली साइड पर, यहाँ पर कट लगाएं ताकि ये जो चूंट डल रही है वो नहीं डलती। लेकिन मैं इसमें इस वजह से कट नहीं लगाना चाह रही क्योंकि मैंने इसको ओवरलॉक करवानी है और इसके अलावा ओवरलॉक करवाने से ये पायदार हो जाएगा। ये लीलन का फैब्रिक है और इसमें ये प्रॉब्लम होती है कि जिसके जो धागे होते हैं वो निकलते रहते हैं। तो उसका बेस्ट तरीका यही होता है कि आप इसको ओवरलॉक लाजमी करवाइए स्पेशल लीलन फैब्रिक को। एंड इसके अलावा आप इसके जो सेंटर वाली जो सिलाई होती है उसको डबल लगा लिया करें ताकि जो बच्चों की जो फैब्रिक्स होते हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होते और अंदेशा होता है कि जो सिलाई जो है वो ख़राब भी हो जाती है, लेकिन अगर आप डबल सिलाई लगा लेंगे तो उम्मीद है कि आपका जो फैब्रिक है वो जल्दी नहीं ख़राब होगा और जो धागा है वो नहीं निकलेगा जल्दी। और ये देखें, बहुत खूबसूरत सा हमने आपको ट्राउज़र बना के दिखाया है बच्ची छोटी का। और ये कि ये आप इजीली अपने घरों में बना सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं होता कि आप दर्जनों से सिलवाएं। बहुत Easy, बहुत आसान और फॉर बिगनर्स जो है हमने उनके लिए ये स्पेशल सिलाई करके दिखाया है ट्राउज़र। उम्मीद है कि आपको हमारा ये ट्राउज़र अच्छा लगेगा। इसके साथ ही अब हम अपने फ्रॉक की सिलाई करते हैं। व्यूअर्स, ये देखें, मैंने ये इसका नेक बनाया है, ठीक है। इसका ये खूबसूरत सा नेक बना के इसको सिंपली मैंने जो थिक धागा करके ना इसको सिलाई कर लिया है। इसके बाद मैं इसको तरपाई कर लूँगी। तरपाई करने के लिए मैंने इस तरह किया है और ये मैंने नीचे कपड़ा लगा के इस तरह से इसकी ये सिलाई कर ली है। ये कपड़ा लगाया नीचे cutting करके और मैंने इस तरह से एक दफ़ा थिक थ्रेड के साथ सिलाई कर ली। इसके बाद मैं यहाँ से इसको तरपाई कर लूँगी। इस तरीके से इसको फोल्ड करके सिलाई कर लूँगी। जितना cutting का कपड़ा है वो काट दूँगी। और ये मैंने बैक साइड है, वो फ्रंट साइड थी, ये बैक साइड में मैंने बनाई है इस तरीके से। इसको भी मैंने थिक थ्रेड के साथ सिलाई की है, स्टिच कर लिया है। इसके बाद मैं इसको तरपाई कर लूँगी और ये वाला जो थ्रेड है वो निकाल दूँगी इसके अंदर से। और बैक साइड पर भी ये देख लें आप, इस तरह से मैंने कपड़ा लगाया है इसके, और इसको इसी तरह मैं इस तरह करके तरपाई कर लूँगी अंदर से, ठीक है। और ये मैंने फ्रिल बनाई है घेरे की, नीचे वाले घेरे की, इसके नीचे इस तरह लगाने के लिए इस तरह मैं लगा दूँगी इसको। ये आपका फ्रंट साइड है इस तरीके से, और ये मैं नीचे इस तरह ऐसे लगा दूँगी, ठीक है। इस तरह हमारी बन जाएगी ये। और इसी तरह ये जो है मैं इसके इस तरह ऐसे, ये बैक साइड है, ये इस तरह करके, और ये वाला जो है इस तरह करके ऐसे लगा दूँ, ऐसे अटैच कर दूँगी। और ये मैंने फ्रिल्स बनाई है, ये वाली, ये देख रहे हैं आप।
इन फ्रिल्स को ऐसे करके मैं यहाँ अटैच करूँगी, ठीक है। और ये वाली जो है ये दूसरी फ्रिल है, इसको भी मैंने ऐसी चोट डाली है और इसको भी मैं ऐसे लगा लूँगी। आपको नज़र आ रहा है, ऐसे मैं बना लूँगी, ठीक है। अब मैं इसको इसको सिलाई करती हूँ, ऐसे मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये मैं ऐसे सिलाई कर लूँगी, इसको ऐसे सिलाई करूँगी, इन दोनों को ऐसे मिला के, ये ऐसे सिलाई और ये वाला ऐसे सिलाई करके इसको मैं ऐसे अटैच कर दूँगी। तो सिलाई करने के बाद ये सारा ऐसे आ जाएगा। और ये वाली जो चीज़ है इसको मैं ऐसे इसके साथ और ये वाला जो है ये नीचे वाले के साथ अटैच कर दूँगी। इसके बाद मैं यहाँ से ऐसे करके सिलाई लगा के इसको मैं क्लोज़ कर दूँगी, ठीक है। और ये नीचे वाला जो है इसको भी फोल्ड कर लूँगी ऐसे करके, ठीक है। और ये वाला जो है ये जो बाजू है ये बाजू को भी मैं ऐसे फोल्ड कर लूँगी। इसको मैं पीको भी करवा सकती हूँ, लेकिन मेरा इस वीडियो में मेन आइडिया यही है कि मैं इसको फोल्ड करना चाह रही हूँ। आपकी अपनी मर्जी पर डिपेंड करता है, अगर आप इसको पीको करवाना चाह रहे हैं तो पीको करवा लें, इसको भी पीको करवा लें, लेकिन मैं इसको ऐसे ही फोल्ड करूँगी फ़िलहाल मशीन के साथ, और बाद में मैं इसको ओवरलॉक करवा लूँगी सारी साइड से और आपको मैं फ्राक दिखाऊँगी, ठीक है।
व्यूअर्स, ये देखें हमने आपके लिए स्टिच करके आपको दिखा रहे हैं जो अभी हमने अभी सिलाई की थी, कटाई की थी। उम्मीद है कि आपको हमारी फ्रॉक अच्छी लगी है। baby frock हमने स्टिच की है, cutting करना आपको सिखाया है, इसके अलावा हमने आपको स्टिच करके सिखाया। ये इसके साथ ट्राउजर है बेबी गर्ल का, बहुत खूबसूरती के साथ हमने बनाया है। ये देखें इसके साथ हमने फ्रिल्स बनाकर इसके साथ अटैच किया है। ये आपकी बेबी गर्ल की ट्राउजर है और ये हमने फ्रॉक बनाई। उम्मीद है कि आपको हमारी फ्रॉक बहुत अच्छी लगी है और हमारा ट्राउजर भी अच्छा लगा है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ऑप्शन क्लिक करें और साथ शेयर पर क्लिक करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन वीडियो से आपको मिलती रहे। इसके साथ में इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।